दोस्तों, आज आप सुनेंगे शर्लॉक होम्स सीरीज़ की अगली कहानी, the adventure of the cardboard box Hindi में। ये अगस्त का एक तपता हुआ दिन था। बेकर स्ट्रीट एक भट्टी की तरह जल रही थी और सड़क के उस पार के घरों की पीली ईंटों पर सूरज की चकाचौंध आँखों को चुभ रही थी। ये यकीन करना कठिन था कि ये वही दीवारें हैं जो सर्दी के कोहरे में बिल्कुल धुंधली दिखाई देती हैं। हमारे घर के पर्दे आधे खुले हुए थे और होम्स सोफे पर गठरी बना पड़ा था। वो बार बार उस पत्र को पढ़े जा रहा था जो उसे आज सवेरे की डाक से मिला था। जहाँ तक मेरी बात है, इंडिया में कई सालों की नौकरी के बाद मुझे सर्दी से ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त थी और थर्मामीटर पर 90 डिग्री सेल्सियस का तापमान मेरे लिए जरा भी तकलीफदेह नहीं था। लेकिन आज सुबह का अखबार कुछ खास दिलचस्प नहीं था। पार्लियामेंट बंद हो गई थी, सभी शहर के बाहर थे और मैं भी मन ही मन किसी छायादार जगह पर जाने के लिए तरस रहा था। लेकिन अपना बैंक अकाउंट खाली होने के कारण मैंने अपनी छुट्टी को टाल दिया था। और जहाँ तक मेरे दोस्त की बात है, उसे तो प्रकृति, समुद्र जैसी चीज़ें कभी रिझा ही नहीं सकती। वो तो पचास लाख लोगों के बीचों बीच रहना चाहता था और उसका रोम रोम उन लोगों तक खिंचा हुआ था। उलझे हुए अपराध की छोटी से छोटी अफवाह के प्रति भी वो पूरी तरह सतर्क रहता था। उसके अनेकों गुणों में प्रकृति प्रेम कतई भी शामिल नहीं था। ये देखकर कि वो अपने ख्यालों में इतना डूबा हुआ है कि मुझसे कोई बातचीत नहीं करेगा, मैंने अखबार को एक और पटका और कुछ सोचने लगा। अचानक उसकी आवाज़ से मेरा ध्यान टूटा। वो बोला, तुम बिल्कुल सही हो वॉटसन, ये तो झगड़ा निपटाने का बड़ा ही धूर्त तरीका है। हाँ, वाकई बहुत ही धूर्त, मैंने कहा। लेकिन अचानक ही मैं चौंक पड़ा। उसने मेरे मन के अंदर की बात को कैसे दोहरा दिया? मैं कुर्सी पर सीधा होकर बैठ गया और हैरानी से उसकी ओर देखने लगा। ये क्या होम्स, तुम्हारी इस बात ने तो मुझे बहुत ही ज़्यादा हैरानी में डाल दिया है। मेरी उलझन पर वो ज़ोर से हंस पड़ा। फिर बोला, तुमको याद होगा, कुछ समय पहले जब मैंने तुमको एडगर एलन पो के लेख का एक हिस्सा पढ़कर सुनाया था, जिसमें गहन तर्क करने वाला अपने दोस्त के अनकहे विचारों को पढ़ता जाता है, तो तुम इस बात पर ज़ोर दे रहे थे कि लेखक ये मसला ज़बरदस्ती गढ़ रहा है। जब मैंने कहा कि मेरी आदत है, मैं हमेशा ऐसे ही करता हूँ, तो तुमने मेरी बात पर यकीन नहीं किया था। नहीं नहीं, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा था, मैंने उसे टोकते हुए कहा। जबान से तो नहीं my dear Watson, लेकिन तुम्हारी भौहें यही कह रही थीं। इसलिए जब मैंने देखा कि तुमने अखबार को उठाकर एक तरफ़ रख दिया है और विचारों में डूब गए हो, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि मुझे तुम्हारे विचारों को पढ़ने का मौका मिला है। और फिर मैंने उन विचारों को भंग करके ये सबूत दे दिया कि मुझे तुम्हारे ख्याल दिखाई दे रहे थे।
लेकिन मुझे अभी भी संतोष नहीं हुआ, मैंने कहा। जो उदाहरण तुमने मुझे पढ़कर सुनाया, उसमें तर्क करने वाले ने अपने निष्कर्ष उस आदमी की हरकतों को देखकर निकाले थे, जिनको वो गौर से देख रहा था। जैसे कि उसे पत्थर के ढेर से ठोकर लगी, उसने ऊपर आकाश के तारों की ओर देखा, वगैरह वगैरह। लेकिन मैं तो चुपचाप अपनी कुर्सी पर बैठा हूँ, मैं भला तुम्हें क्या सुराग दे सकता हूँ? तुम खुद पर अन्याय कर रहे हो, my dear. आदमी को नाक नक्श इसलिए दिए गए हैं कि वो अपने भावों को व्यक्त कर सके, और तुम्हारे नाक नक्श तो बड़े ही विश्वास पात्र सेवक हैं। तो क्या तुम ये कह रहे हो कि मेरे नाक नक्श देखकर तुम मेरे विचारों को पढ़ सकते हो? तुम्हारे नाक नक्श, खासकर तुम्हारी आंखों से। शायद तुम खुद ही नहीं बता सकते कि तुम कब से कल्पना में खोए हुए थे। क्यों? उसने बड़े ही मजेदार स्वर में मुझसे पूछा। नहीं, ये तो मैं नहीं बता सकता। तो फिर मैं बताता हूं। अखबार फेंकने के बाद, जिसकी वजह से मेरा ध्यान तुम्हारी ओर गया, तुम आधे मिनट तक शून्य में ताकते रहे। फिर तुम्हारी नजर जनरल गार्डन की नई फ्रेम की गई तस्वीर पर जा टिकी। तुम्हारा चेहरा देखकर मैं समझ गया कि विचारों का एक नया क्रम शुरू हो गया है, लेकिन ये क्रम ज्यादा दूर नहीं गया। तुम्हारी नजर तुम्हारी किताबों के ऊपर रखे बिना फ्रेम वाले हेनरी वार्ड बीचर के चित्र पर पड़ी। फिर तुमने दीवार पर देखा और तुम्हारा मतलब एकदम साफ था। तुम ये सोच रहे थे कि अगर इस चित्र को फ्रेम किया गया होता तो वहां खाली जगह भी भर जाती और गार्डन की तस्वीर से मेल भी खाती। इसके बाद तुम्हारे विचार वापस बीचर पर जा टिके और तुमने बारीकी से गौर किया, मानो उसके चेहरे से उसका चरित्र ढूंढ रहे हो। फिर तुम्हारी आंखें झपकनी बंद हो गईं और तुम एकटक उसे देखते रहे और तुम्हारा चेहरा सोच में डूब गया। तुम बीचर के कैरियर के बारे में सोच रहे थे। मैं समझ गया था कि ऐसा करते समय तुम उस मिशन के बारे में सोचे बिना नहीं रह पाओगे जो उसने उत्तर के पक्ष में सिविल युद्ध के दौरान पूरा किया था, क्योंकि मुझे याद है लोगों ने जिस गहमा गहमी से उसका स्वागत किया था उस पर तुमने काफी नाराजगी जाहिर की थी। तुम्हें इतना बुरा लगा था कि मैं जानता था तुम उस बात को याद किए बिना नहीं रह पाओगे। एक पल के बाद जब मैंने देखा कि तुम्हारी नजर तस्वीर से हट गई है तो मुझे शक हुआ कि तुम्हारा ध्यान अब सिविल युद्ध की ओर चला गया है। जब मैंने गौर किया कि तुम्हारे होंठ भिचे हुए हैं, तुम्हारी आंखें चमक रही हैं और तुम्हारी मुट्ठियां भी भिंच गई हैं, तो मुझे यकीन हो गया कि तुम उस बहादुरी के बारे में ही सोच रहे हो जो उस भीषण लड़ाई में दोनों पक्षों ने दिखाई थी। उसके बाद तुम्हारा चेहरा उदास हो गया और तुमने अपना सिर हिलाया। तुम दुख, भयंकरता और बेकार में प्राणों की बलि के बारे में सोच रहे थे। तुम्हारा हाथ अपनी पुरानी चोट पर गया और तुम्हारे होंठों पर एक मुस्कुराहट कांपी, जिससे पता चला कि अंतर्राष्ट्रीय मसलों को हल करने के इस तरीके की मूर्खता के बारे में सोच रहे हो। उस समय मैंने तुम्हारी हाँ में हाँ मिलाई कि ये वाकई मूर्खता है और मुझे ये जानकर खुशी हुई कि मेरे सारे नतीजे सही थे।
मेरी हैरानी की कोई सीमा नहीं थी। मेरे मुँह से शब्द भी बड़ी मुश्किल से निकल पाए। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि तुम किसी व्यक्ति के भावों का इतना गहराई से अध्ययन कैसे कर सकते हो। ये बहुत ही मामूली बात है, डियर वॉटसन। मैं तुम्हारे ख्यालों में कभी भी दखल नहीं देता, अगर तुमने उस दिन मेरी बात पर अविश्वास नहीं दिखाया होता। लेकिन इस समय मेरे हाथ में एक छोटी सी समस्या है, जिसको सुलझाना विचारों को पढ़ने से ज़्यादा मुश्किल है। क्या तुमने अखबार में ये छोटी सी खबर पढ़ी है, जिसमें क्रॉयडन की क्रॉस स्ट्रीट की मिस सूजन कुशिंग को डाक से मिले लिफाफे के सामान का ज़िक्र है? नहीं, मैंने तो कुछ नहीं देखा, मैंने कहा। कोई बात नहीं, जरा ये अखबार मुझे दो। ये देखो, ये रहा, फाइनेंशियल कॉलम के ठीक नीचे। जरा इसको ज़ोर से पढ़कर सुनाओ। उसने अखबार को मेरी ओर फेंक दिया और मैंने उसे उठाकर उस अनुच्छेद को पढ़ना शुरू किया। उसका शीर्षक था, एक घिनौना लिफाफा। क्रॉयडन क्रॉस स्ट्रीट में रहने वाली मिस सूजन कुशिंग एक घिनौने मज़ाक का शिकार हुई हैं। इसे तब तक मज़ाक समझा जाएगा जब तक इस घटना से और कोई भयानक मतलब नहीं जुड़ता। कल दोपहर दो बजे बाँस के कागज़ में लिपटा एक पैकेट डाकिए ने उसे थमाया। उसके अंदर गत्ते का एक डिब्बा था जिसमें देसी नमक भरा था। उसे खाली करने पर मिस कुशिंग के डर की सीमा नहीं रही, जब उसे उस डिब्बे के अंदर आदमी के दो कान मिले जो ताजे काटे गए लग रहे थे। ये डिब्बा पार्सल की डाक द्वारा बेलफास्ट से पिछली सुबह भेजा गया था। भेजने वाले का कोई अता पता नहीं है और इसीलिए ये मामला ज़्यादा रहस्यमयी है। मिस कुशिंग पचास साल की अविवाहित महिला है जो एकदम अकेली रहती है और उसके इतने कम मिलने जुलने वाले या पत्र लिखने वाले हैं कि उसे डाक से पार्सल का प्राप्त होना एक आश्चर्यजनक घटना है। कुछ महीनों पहले जब वो दूसरे घर में रहती थी तो उसने अपने घर में तीन किराएदार रखे थे जो नौजवान मेडिकल स्टूडेंट थे और जिनके शोर शराबे की वजह से उसने उन्हें घर से निकाल दिया था। पुलिस का मानना है कि उन्हीं में से किसी युवक ने मिस कुशिंग के साथ ऐसा गंदा मज़ाक किया हुआ था। इस अनुमान में कुछ सच्चाई इसलिए नज़र आती है क्योंकि उनमें से एक विद्यार्थी उत्तरी आयरलैंड का रहने वाला था और जहाँ तक मिस कुशिंग को याद है, वो बेलफास्ट शहर का ही था। इस दौरान मामले की ज़ोर शोर से जाँच की जा रही है। हमारे सबसे काबिल जासूस मिस्टर लेस्ट्रेड इस मामले के प्रमुख हैं। जब मैं ये खबर पढ़ चुका तो होम्स ने मुझसे कहा, ये तो दिया गया है डेली क्रॉनिकल अखबार में। अब बात करते हैं हमारे दोस्त लेस्ट्रेड की। मुझे आज सुबह उसकी एक चिट्ठी मिली है जिसमें उसने लिखा है, My dear Holmes, मैं सोचता हूँ कि ये केस बिल्कुल तुम्हारे मतलब का ही है। हमें पूरी उम्मीद है कि मामला साफ हो जाएगा, लेकिन हमें दिक्कत ये हो रही है कि कोई ऐसा सुराग ही नहीं है जिस पर हम छानबीन शुरू करें। हमने बेलफास्ट के डाकघर को इत्तला भेज दी है, लेकिन उस दिन उनके पास बहुत सारे पार्सल आए थे। वे किसी भी तरह नहीं बता सकते कि ये वाला पार्सल किसने भेजा था। ये हनी ड्यू तंबाकू का आधा पाउंड का डिब्बा है और इस बात से भी हमें कोई मदद नहीं मिल रही। अब तक मुझे यही अनुमान सही लग रहा है कि इसमें उन मेडिकल स्टूडेंट्स में से ही किसी का हाथ होगा। अगर तुम्हारे पास कुछ घंटों का समय हो तो मुझे तुमसे मिलकर खुशी होगी। मैं या तो घर पर मिलूंगा या पुलिस स्टेशन में। पत्र को पढ़ने के बाद होम्स ने मेरी तरफ देखा और बोला, तो क्या कहते हो वॉटसन, क्या तुम गर्मी की परवाह किए बिना मेरे साथ क्रॉयडन चल सकते हो ताकि तुम्हारे रिकॉर्ड के लिए एक नया केस बन सके? बिल्कुल, क्यों नहीं, मैंने उत्साह से कहा। मैं तो खुद ही कुछ करने के लिए उतावला हो रहा था। तो ठीक है, तुम्हें वहां करने के लिए काफी कुछ मिलेगा। अपने बूट मंगवाने के लिए घंटी बजाओ और कैब को बुलवा लो। मैं ड्रेसिंग गाउन बदलकर और अपना सिगार केस भरकर एक पल में लौटकर आता हूं। जब हम ट्रेन में थे तो बारिश शुरू हो गई और गर्मी कम हो गई। होम्स ने एक तार भेज दिया था, इसलिए लेस्ट्रेड हमेशा की तरह चुस्त हमें स्टेशन पर इंतजार करता मिला। पांच मिनट पैदल चलकर हम क्रॉस स्ट्रीट पहुंच गए, जहां मिस कुशिंग रहती थीं। ये एक लंबी सड़क थी जिस पर दो मंजिला ईंटों के घर थे, साफ सुथरे, सफेद सीढ़ियों वाले, जिनके दरवाजों पर एप्रन पहनी महिलाएं बैठी गप्पे मार रही थीं। आधे रास्ते पर लेस्ट्रेड ने रुककर एक दरवाजा खटखटाया, जिसे कम उम्र की एक नौकरानी ने खोला। मिस कुशिंग आगे के कमरे में बैठी थी, जिसमें हमें ले जाया गया। वो एक शांत चेहरे वाली महिला थी, बड़ी ही कोमल आंखों वाली, और उसके अधपके बाल दोनों ओर से उसकी कनपटियों पर झूल रहे थे। वो कुछ कढ़ाई का काम कर रही थी और रंगीन सिल्क से भरा एक बास्केट उसके पास स्टूल पर रखा था। लेस्ट्रेड के अंदर जाने पर वो बोली, वे भयंकर चीजें आउट हाउस में हैं। मैं चाहती हूं कि आप उन्हें उठाकर यहां से ले जाएं। मैं वही करूंगा मिस कुशिंग। मैंने उनको वहां तभी तक रखा हुआ है जब तक मेरा दोस्त मिस्टर होम्स तुम्हारे सामने उनको देख न ले। लेकिन मेरे सामने क्यों सर? मिस कुशिंग ने पूछा। ताकि अगर वो तुमसे कुछ सवाल करना चाहे तो तुम उसका जवाब देने के लिए मौजूद हो। लेकिन मुझसे सवाल करने का क्या फायदा है सर, जब मैं बता रही हूं कि मैं इस बारे में कुछ नहीं जानती। होम्स ने उसे दिलासा देने के अंदाज में कहा, कोई बात नहीं मैम, मुझे शक नहीं है कि तुम पहले ही इस मामले में काफी परेशान हो चुकी हो। जी हाँ, बिल्कुल हो चुकी हूँ। मैं एक चुपचाप रहने वाली महिला हूँ और अकेली रहती हूँ। ये मेरे लिए बहुत ही नई और अनोखी बात है कि अखबारों में अपना नाम देखूं और घर में पुलिस वालों को। मैं इन चीजों को यहाँ अंदर नहीं लाने दे सकती मिस्टर लेस्ट्रेड। अगर तुम देखना चाहते हो तो तुम्हें बाहर जाना होगा।
घर के पीछे पतले से बगीचे में एक छोटा सा कमरा था। लेस्ट्रेड अंदर गया और एक पीला गत्ते का डब्बा उठाकर लाया और बाँस का कागज़ और कुछ सुतली। वहीं किनारे पर एक बेंच थी और हम सब उस पर बैठ गए। होम्स ने एक एक करके सारी चीज़ों की जाँच की जो लेस्ट्रेड ने उसे थमाई थी। सामान में से सुतली के एक गोले को रोशनी में उठाकर उसे सूंघते हुए होम्स ने कहा, ये सुतली बड़ी दिलचस्प है। इसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, लेस्ट्रेड? इस पर तारकोल लगाया गया है, उसने कहा। बिल्कुल, ये तारकोल लगी सुतली है। तुमने ये भी कहा था कि मिस कुशिंग ने सुतली को कैंची से काटा था, जो दोनों ओर की दोहरी गांठ से ज़ाहिर होता है। ये बात भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें भला क्या महत्व की बात है? लेस्ट्रेड ने पूछा। देखो लेस्ट्रेड, ज़रूरी बात यह है कि गांठ को ज्यों का त्यों छोड़ दिया गया है और ये गांठ एक विशेष प्रकार की है। होम्स की बात सुनकर लेस्ट्रेड ने कहा, हाँ, इसे काफ़ी सफ़ाई से बांधा गया है, मैंने इसके बारे में पहले भी बताया था। ये तो रही सुतली की बात, होम्स ने मुस्कुराते हुए कहा। गत्ते पर जो कागज़ लिपटा है वो बाँस से बना है और उसमें से कॉफ़ी की साफ़ साफ़ महक आ रही है। क्या तुमने इस बात पर गौर नहीं किया? मेरे ख्याल से इस बात में शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है। पता बड़े ही उबड़ खाबड़ अक्षरों में लिखा गया है। Miss S Cushing, Cross Street, Croydon. ये पता एक चौड़े नुकीले कलम से लिखा गया है और इसकी स्याही बहुत ही घटिया किस्म की है। क्रॉयडन शब्द में पहले आई लिखा गया, फिर उसे बदलकर वाई किया गया। फिर पार्सल को किसी ऐसे आदमी ने भेजा जो कम पढ़ा लिखा है और क्रॉयडन शहर से वाकिफ नहीं है। और ये भी मैं शर्त लगाकर कह सकता हूँ कि ये लिखाई किसी आदमी की ही है, औरत की नहीं। ये डिब्बा आधा पाउंड हनीड्यू तंबाकू का है। इसमें कोई खास बात नहीं है, दाएँ निचले कोने पर अंगूठे के दो निशानों के अलावा। ये सस्ते किस्म के नमक से भरा है, जो जानवरों की खाल को सुरक्षित रखने और दूसरे सस्ते किस्म के व्यावसायिक कामों में लिया जाता है, और इसके अंदर ये बहुत खास सामान है। इतना बोलते बोलते उसने दोनों कानों को देखा और अपने घुटनों पर एक लकड़ी का फट्टा रखकर वो उन पर बारीकी से गौर करने लगा, जबकि लेस्ट्रेड और मैं उसके दोनों ओर से आगे झुके हुए थे। कभी हम उस भयंकर सौगात को देखते तो कभी अपने दोस्त के सोच में डूबे उत्सुक चेहरे को। आखिर में उसने कानों को फिर से डिब्बे में रख दिया और कुछ देर तक और गहरे विचार में डूबा रहा। आखिर में वो बोला, तुमने इस बात पर तो गौर किया ही होगा कि ये दोनों कान एक जोड़े के नहीं हैं। हाँ, मैंने इस बात पर गौर किया था, लेकिन अगर ये कुछ मेडिकल विद्यार्थियों का मजाक है तो उनके लिए ये काफी आसान रहा होगा कि दो अलग अलग लाशों के कान निकालकर उसका जोड़ा बनाकर भेज दें, लेस्ट्रेड ने जवाब दिया। ये तो है, लेकिन ये मजाक कतई नहीं है, होम्स ने बड़े ही विश्वासपूर्ण स्वर में कहा।
क्या तुम यकीन से ऐसा कह सकते हो? लेस्ट्रेड ने पूछा। हाँ, मुझे बिल्कुल ऐसा ही लग रहा है। मेडिकल कॉलेजों के डाइसेक्टिंग रूम में लाशों को एक सुरक्षित रखने वाले तरल पदार्थ का इंजेक्शन दिया जाता है। इन कानों में ऐसा कुछ भी नहीं है। और दूसरी बात, ये कान ताजे हैं। इन्हें एक कम धार वाले औजार से काटा गया है और अगर किसी विद्यार्थी ने ऐसा किया होता तो ऐसा नहीं हुआ होता। अगर ये किसी मेडिकल के छात्र की करतूत होती तो वो इनको कार्बोलिक स्पिरिट से सुरक्षित करता, सस्ते नमक से नहीं। मैं फिर से दोहराता हूँ कि ये कोई मजाक नहीं है। हम किसी गंभीर जुर्म की तहकीकात कर रहे हैं। उसकी बात सुनकर मेरे अंदर एक सुरसुरी सी दौड़ गई। होम्स की बात से साफ समझ आ रहा था कि इस वारदात के पीछे कोई भयंकर राज छिपा था, लेकिन लेस्ट्रेड ने ऐसे सिर हिलाया मानो उसे पूरा विश्वास ना हुआ हो। वो बोला, देखो होम्स, इस बात में कोई शक नहीं कि मजाक वाले अनुमान के ऊपर कई आपत्तियां उठाई जा सकती हैं, लेकिन तुम्हारे इस दूसरे अनुमान के ऊपर तो और भी ज्यादा आपत्तियां उठाई जा सकती हैं। हम जानते हैं कि ये महिला मिस कुशिंग एक शांत और सम्मानजनक जीवन जीती आई है और 20 सालों से यहाँ रहती है। इस दौरान वो अपने घर से बाहर एक दिन के लिए भी नहीं गई। फिर क्यों कोई अपराधी उसको अपने जुर्म का सबूत भेजेगा? क्योंकि ये बात तो साफ है कि वो नाटक नहीं कर रही है। उसका ये भी कहना है कि हमारी ही तरह वो भी इस माजरे को समझ नहीं पा रही है। होम्स ने बड़े ही गंभीर स्वर में जवाब दिया, यही तो वो समस्या है जो हमें सुलझानी है और मैं अपनी तहकीकात अपने अनुमान को सही मानते हुए करूंगा कि कहीं पर दोहरी हत्या हुई है। इनमें से एक कान औरत का है जो छोटा, नाजुक और छिदा हुआ है। दूसरा कान किसी पुरुष का है, धूप से काला और बदरंग पड़ा हुआ, और वो भी छिदा हुआ है। ये दोनों लोग शायद मर चुके हैं, वरना हम इससे पहले ही उनकी कहानी सुन चुके होते। आज शुक्रवार है। पैकेट को गुरुवार की सुबह पोस्ट किया गया, इसलिए ये हादसा बुधवार, मंगलवार या उससे भी पहले हुआ होगा। अगर इन दोनों की हत्या हुई है तो उनके हत्यारे के अलावा भला और कौन मिस कुशिंग को अपने जुर्म का सबूत भेजता? हम ये मानकर चलते हैं कि पैकेट को भेजने वाला ही हत्यारा है, लेकिन उसके पास मिस कुशिंग को इस पैकेट को भेजने की कोई ठोस वजह जरूर रही होगी। वो वजह क्या थी? उसको ये बताने के लिए कि काम हो गया है या उसको तकलीफ देने के लिए? लेकिन उस हालत में वो जानती कि जुर्म किसने किया। क्या वो इस बात को जानती होगी? मुझे इस बात पर शक है। अगर वो वजह जानती थी तो उसने पुलिस को क्यों बुलाया? वो उन कानों को गाड़ देती और किसी को भी पता नहीं चलता। अगर वो अपराधी को बचाना चाहती तो वो ठीक ऐसा ही करती। अगर वो उसे बचाना नहीं चाहती तो उसका नाम बता देती। ये उलझन हमें सुलझानी ही होगी। वो ऊंची आवाज में जल्दी जल्दी बोल रहा था और बगीचे की ओर शून्य में ताक रहा था। अचानक वो फुर्ती से खड़ा हो गया और घर की ओर चला गया।
मुझे आपसे कुछ सवाल पूछने हैं, मिस कुशिंग, वो बोला। हम लोग भी उसके पीछे थे। लेस्ट्रेड ने उसकी बात सुनकर कहा, ठीक है, मुझे कुछ और काम है, इसलिए मैं तुम्हें यहीं छोड़कर जा रहा हूँ। मुझे लगता है कि मिस कुशिंग से पूछने के लिए मेरे पास और कुछ नहीं बचा है। मैं तुम्हें पुलिस स्टेशन पर ही मिलूँगा। ठीक है, हम ट्रेन में बैठने से पहले तुमसे मिलकर जाएँगे, होम्स ने कहा। अगले ही पल हम दोनों फिर से सामने वाले कमरे में थे, जहाँ वो शांत महिला चुपचाप अपनी कढ़ाई कर रही थी। हमें अपने सामने देखकर उसने कहा, देखिए, मुझे पूरा यकीन है कि कहीं कोई गलती हुई है और ये पार्सल मेरे लिए था ही नहीं। ये बात मैंने कई बार उन स्कॉटलैंड यार्ड के इंस्पेक्टर से भी कही है, लेकिन वो बार बार मुझ पर हंस देते हैं। जहाँ तक मुझे पता है, इस दुनिया में मेरा कोई दुश्मन नहीं है, तो फिर मेरे साथ कोई ऐसा खेल भला क्यों खेलेगा? होम्स ने उसके पास बैठते हुए कहा, मेरी भी यही राय है मिस कुशिंग। मेरे ख्याल से ये बहुत संभव है कि। इतना कहकर वो अचानक रुक गया और जब मैंने उसकी ओर देखा तो मुझे हैरानी हुई कि वो बहुत ही गौर से उस औरत को देख रहा था। उसके उत्सुक चेहरे पर एक पल के लिए ताज्जुब और फिर संतोष दिखाई दिया। हालाँकि जब उस औरत ने ये देखने के लिए नजर उठाई कि होम्स बोलते बोलते रुक क्यों गया था, तो वो फिर से पहले की तरह शर्मीला बन गया। मैंने भी गौर से उसके अधपके सपाट बाल, कैप, गिलट के झुमके और उसके मामूली नाक नक्श को देखा, लेकिन मुझे ऐसा कुछ नहीं दिखाई दिया कि मैं अपने मित्र की खुशी का कारण समझ सकूँ। उसने मिस कुशिंग की ओर देखते हुए उनसे एक सवाल किया, तुम्हारी शायद दो बहनें हैं। ये बात आपको कैसे मालूम? मिस कुशिंग ने हैरानी से कहा। जैसे ही मैं इस कमरे में आया, मैंने देखा कि मेंटल पीस पर तुमने तीन औरतों की एक फोटो रखी हुई है। इनमें से एक तुम ही हो, जबकि बाकी दो तुमसे इतनी ज्यादा मिलती जुलती हैं कि तुम्हारे उनसे रिश्ते में कोई संदेह नहीं बचता। जी हाँ सर, आप ठीक कह रहे हैं, वे मेरी बहनें हैं, सारा और मैरी। और यहाँ मेरे हाथ के पास एक और फोटो है जो लिवरपूल में ली गई थी। ये तुम्हारी छोटी बहन की फोटो है जो एक पुरुष के साथ है, जो यूनिफॉर्म से नाविक जैसा लग रहा है। मेरे ख्याल से तब तक इन दोनों की शादी नहीं हुई थी। कमाल है, आप तो बहुत जल्दी हर बात को परख लेते हैं, मिस कुशिंग ने कहा। यही मेरा पेशा है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मिस कुशिंग ने जवाब दिया। लेकिन ये तस्वीर लेने के कुछ ही दिनों बाद उसकी शादी मिस्टर ब्राउनर से हो गई थी। जब ये फोटो ली गई थी तब वो साउथ अमेरिकी लाइन पर था, लेकिन वो उससे इतना प्यार करता था कि वो उसे इतने लंबे समय तक छोड़ना बर्दाश्त नहीं कर सकता था और इसीलिए वो लिवरपूल और लंदन बोट में आ गया। आह, शायद the conquer नाम के जहाज में?
जी नहीं, मिस्टर होम्स। जहाज़ का नाम था the May day. Gym एक बार यहाँ पर मुझसे मिलने भी आया था। ये उसकी शराब ना पीने की कसम तोड़ने से पहले की बात है। लेकिन उसके बाद जब भी वो तट पर होता तो शराब पीता और थोड़ी सी शराब ही उसे पूरी तरह पागल बना देती। वो बहुत ही बुरा दिन था जब उसने फिर से हाथ में ग्लास उठाया था। पहले उसने मुझसे नाता तोड़ा, फिर सैरा से झगड़ा किया और अब मैरी ने पत्र लिखना बंद कर दिया है तो हमें पता नहीं कि उन दोनों के बीच क्या चल रहा है। ये ज़ाहिर था कि मिस कुशिंग एक ऐसे विषय पर आ चुकी थी जिसका उसको गहरा दुख था। एकाकी जीवन जीने वाले अधिकतर लोगों की तरह वो भी पहले तो संकोच करती रही, लेकिन आखिर तक कई बातें बता गई। उसने अपनी बहन के पति के बारे में कई बातें बताईं और फिर अपने भूतपूर्व किराएदारों के बारे में बताने लगी। उसने उन मेडिकल के छात्रों की बदतमीजियों का लंबा ब्यौरा दिया और उनके नाम और अस्पतालों के नाम बताए जिनमें वे काम कर रहे थे। होम्स ने गौर से सारी बातें सुनी और बीच बीच में कुछ सवाल भी पूछता रहा। उसने कहा, मुझे इस बात की बड़ी हैरानी है कि तुम्हारी ये जो दूसरी बहन सैरा है, वो भी तुम्हारी ही तरह अविवाहित है तो तुम दोनों साथ साथ क्यों नहीं रहती? मिस कुशिंग ने एक ठंडी आह भरते हुए कहा, आप सैरा के गुस्से के बारे में नहीं जानते, नहीं तो हैरान नहीं होते। मैंने क्रॉयडन आने पर इसके लिए कोशिश की थी और दो महीने पहले तक हम साथ साथ ही थे, फिर हमें अलग होना पड़ा। मैं अपनी ही बहन के खिलाफ कुछ कहना नहीं चाहती, लेकिन वो हमेशा टोका टाकी करती रहती थी और उसे खुश करना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। क्या तुम्हारे कहने का ये मतलब है कि उसने तुम्हारे लिवरपूल वाले रिश्तेदारों के साथ भी झगड़ा किया था? होम्स ने पूछा। जी हाँ, एक समय वे लोग गहरे दोस्त थे। वो तो वहाँ गई ही इसलिए थी कि उनके साथ रह सके और अब वो जिम ब्राउनर के लिए कड़े से कड़े शब्दों का प्रयोग करती है। पिछले छह महीने जब वो यहाँ रही तो उसकी पीने की आदत के अलावा वो और कुछ बात करती ही नहीं थी। उसने इसकी दखल अंदाजी भांप ली थी और उसे बहुत खरी खोटी सुनाई थी और वहीं से झगड़े की शुरुआत हुई। होम्स ने उठकर उसका अभिवादन किया और बोला, शुक्रिया मिस कुशिंग, मेरे ख्याल से तुमने बताया था कि तुम्हारी बहन सैरा वॉलिंगटन की न्यू स्ट्रीट में रहती है। अब हम चलते हैं, गुड बाय। और मुझे अफसोस है कि तुम एक ऐसे केस को लेकर मुश्किल में हो जिससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। इतना कहकर वो बाहर निकल गया। मैं उसके पीछे पीछे था। जब हम बाहर निकले तो वहाँ से एक कैब जा रही थी। होम्स ने उसे रोका और उससे पूछा, वॉलिंगटन कितनी दूर है? करीब एक किलोमीटर सर, कैब वाले ने कहा। बहुत बढ़िया, अंदर बैठो वॉटसन, हमें तभी वार करना होगा जब लोहा गर्म हो। ये केस काफ़ी मामूली है और इससे संबंधित एक दो बातों से मुझे काफ़ी जानकारी मिली है। हम दोनों कैब में बैठ गए और कैब चल पड़ी। रास्ते में एक टेलीग्राफ ऑफ़िस दिखाई देने पर होम्स ने कैब को रुकवाया और अंदर जाकर एक छोटा सा तार भेजा।
उसके बाद के बाकी रास्ते में वो बिल्कुल चुपचाप बैठा रहा। कुछ देर बाद हमारे ड्राइवर ने एक घर के सामने कैब रोकी, जो उस घर से मिलता जुलता था जिसमें से हम अभी अभी आ रहे थे। मेरे दोस्त ने उससे रुकने को कहा और दरवाज़ा खटखटाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि तभी दरवाज़ा खुल गया और एक गंभीर युवक काले कपड़े और चमकीला हैट पहने सीढ़ियों पर आया। होम्स ने उससे पूछा, क्या मिस सैरा कुशिंग घर पर हैं? मिस सैरा कुशिंग बहुत बीमार हैं, वो बोला। वो कल से किसी दिमागी बीमारी से परेशान हैं। उसका डॉक्टर होने के नाते मैं किसी को उससे मिलने की इजाज़त नहीं दे सकता। मैं यही सलाह दूँगा कि आप दस दिनों बाद उससे मिलें। इतना कहकर उसने अपने दस्ताने पहने, दरवाज़ा बंद किया और सड़क पर निकल गया। उसकी बात सुनकर होम्स बड़े ही प्रसन्न स्वर में बोला, नहीं मिल सकते तो नहीं मिलेंगे। मैं उसके इस लहजे पर हैरान होते हुए बोला, इसमें इतना खुश होने की क्या बात है? मुझे तो ऐसा लग रहा है कि या तो वो बता नहीं सकती या वो बताना नहीं चाहती, इसलिए उसने उस डॉक्टर के हाथ झूठ कहलवाया है। मैं ये कतई नहीं चाहता कि वो हमें कुछ बताए, होम्स ने उसी खुशी भरे लहजे में कहा। मैं तो सिर्फ़ उसे देखना चाह रहा था, फिर भी मुझे लग रहा है कि हमें जितनी जानकारी चाहिए थी वो हमें मिल गई है। चलो ड्राइवर, हमें किसी अच्छे होटल में ले चलो जहाँ हम लंच कर सकें। उसके बाद हम अपने दोस्त लेस्ट्रेड से मिलने जाएँगे। रेस्टोरेंट पहुंचकर हमने खाना खाया, जिसके दौरान होम्स सिर्फ़ वॉयलिनों के बारे में बात करता रहा और बड़े ही उत्साह से बताता रहा कि कैसे उसने अपना वॉयलिन खरीदा था, जो था तो कम से कम 500 सोने के सिक्कों का, लेकिन उसने टॉटनहैम रोड के एक यहूदी दलाल से सिर्फ़ पचपन शिलिंग में खरीद लिया था। ये बात पूरी हो जाने के बाद वो मुझे और न जाने कहाँ कहाँ के किस्से सुनाता रहा। अब तक दोपहर ढलने लगी थी और सूरज की चौंध मुलायम पड़ने लगी थी। जब हम पुलिस स्टेशन पहुँचे तो लेस्ट्रेड दरवाजे पर ही हमारा इंतज़ार कर रहा था। उसने हमें देखते ही कहा, तुम्हारे लिए एक टेलीग्राम है होम्स। होम्स ने टेलीग्राम को खोलकर देखा और फिर उसे मोड़कर अपनी जेब में रख लिया। फिर बड़े ही उत्साह भरे स्वर में बोला, हमें हमारा जवाब मिल गया है। क्या तुमने कुछ ढूंढ निकाला है? लेस्ट्रेड ने कहा। कुछ नहीं, मैंने सब कुछ मालूम कर लिया है। क्या तुम मज़ाक कर रहे हो, है ना? लेस्ट्रेड ने हैरानी से पूछा। मैं आज तक इससे ज़्यादा गंभीर कभी नहीं रहा हूँ। एक खौफनाक जुर्म किया गया है और मेरे सामने उसकी एक एक बात खुल चुकी है। और अपराधी कौन है? मैंने पूछा। होम्स ने अपने विजिटिंग कार्ड के पीछे कुछ शब्द लिखे और उसे लेस्ट्रेड की ओर उछाल दिया।
ये है तुम्हारा अपराधी, वो बोला। तुम कल रात से पहले गिरफ्तारी नहीं कर पाओगे। मैं चाहूँगा कि तुम इस केस के सिलसिले में मेरा नाम जोड़ो, क्योंकि मैं उन्हीं केसों से ताल्लुक रखता हूँ जिन्हें सुलझाने में मुश्किल होती है। चलो वॉटसन। हम दोनों एक साथ स्टेशन की ओर चले गए और लेस्ट्रेड बड़े ही प्रसन्न चेहरे से उस कार्ड को देखता रहा जो होम्स ने उसकी ओर उछाला था। उस रात जब हम बेकर स्ट्रीट पर अपने कमरे में बैठे सिगार पीते हुए बातें कर रहे थे तो होम्स ने कहा ये केस उन केसों में से एक है जिनमें अंत से शुरू तक काम करना होता है। यानी पहले हम ये देखते हैं कि जुर्म का क्या असर हुआ और फिर उसकी वजह ढूंढते हैं, जैसा तुमने स्टडी इन स्कारलेट और चार का चिन्ह में देखा था। मैंने लेस्ट्रेड को लिखा है कि हमें वो जानकारी दे जो इस वक्त हमारे पास नहीं है और जो उसे तभी मिल सकेगी जब इस आदमी को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। ये काम वो ज़रूर कर लेगा। इस बारे में मैं पूरी तरह निश्चिंत हूँ, क्योंकि हालाँकि उसमें बुद्धि की थोड़ी कमी है, लेकिन जो काम उसे करने के लिए दिया जाता है, उसे वो ठीक ठाक पूरा कर लेता है और इसी गुण की वजह से वो स्कॉटलैंड यार्ड में इतने ऊँचे ओहदे पर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम्हारा केस अभी पूरी तरह से नहीं सुलझा है, मैंने पूछा। जरूरी मसले तो सुलझ चुके हैं। हम जानते हैं कि ये घिनौना जुर्म किसकी करतूत है, हालाँकि एक शिकार का पता नहीं चला है। तुम भी ज़रूर किसी नतीजे पर पहुँच गए होंगे। मेरे ख्याल से लिवरपूल की एक बोट का नाविक जिम ब्राउनर तुम्हारे शक के दायरे में है, मैंने कुछ संदेह भरे स्वर में कहा। होम्स ने मुझे समझाने वाले अंदाज में कहना शुरू किया, देखो, मैं तुम्हें सिलसिलेवार सारी बात समझाता हूँ। तुम्हें याद होगा कि जब हमने इस मामले की छानबीन शुरू की थी तो हमारे दिमाग में कोई भी अटकलें नहीं थीं और ये बात हमेशा फ़ायदेमंद रहती है। हम उस घर में सिर्फ़ मामले पर गौर करने गए थे और जो कुछ गौर किया उसी से हमें निष्कर्ष निकालने थे। हमने सबसे पहले क्या देखा? एक बहुत ही शांत महिला जिसे देखकर लगता था कि वो कुछ भी छुपा नहीं सकती, और एक तस्वीर जिससे मैंने जाना कि उसकी दो बहनें भी थीं। मेरे मन में फ़ौरन ख्याल आया कि ये गत्ते का डिब्बा इन दोनों में से किसी एक के लिए हो सकता है। मैंने ये विचार थोड़ी देर के लिए ताक पर रख दिया कि फुर्सत से इस बारे में सोचूँगा। फिर हम बगीचे में गए। उसके बाद हमने उस छोटे पीले डिब्बे का सामान देखा। उसमें बंधी सुतली उस तरह की थी जैसी नावों में पाल बांधने के काम आती है, और तुरंत ही हमारी जाँच में समुद्र की महक भर गई जब मैंने ये देखा कि उसमें बंधी गांठ नाविकों की लोकप्रिय है और पार्सल को किसी बंदरगाह पर पोस्ट किया गया है। पुरुष वाला छिदा कान भी नाविकों में आम बात है। तब मुझे विश्वास हो गया कि हमारी दुख भरी कहानी के पात्र नाविकों से ही संबंधित थे।
जब मैंने पैकेट पर लिखे पते की जांच की तो मैंने देखा कि उस पर मिस एस कुशिंग लिखा था। अब सबसे बड़ी बहन भी मिस एस कुशिंग ही थी और हालांकि उसका नाम एस से शुरू होता है, लेकिन किसी दूसरी बहन का नाम भी एस से शुरू हो सकता है। इसलिए हमें एक नए आधार पर छानबीन शुरू करनी होगी। इसीलिए इस बात को साफ करने के लिए मैं दोबारा घर के अंदर गया। मैं मिस कुशिंग को ये भरोसा देने गया था कि मुझे पूरा विश्वास है कि इस पार्सल के वहां आने में कोई गलती हुई है। तुम्हें याद होगा कि मैं बोलते बोलते अचानक रुक गया था। बात यह थी कि मैंने उसी वक्त कुछ ऐसा देखा था जिसने मुझे हैरानी में डाल दिया था और साथ ही हमारी जांच का दायरा भी काफी सीमित कर दिया था। एक डॉक्टर होने के नाते तुम्हें मालूम ही होगा कि अलग अलग इंसानों में कानों में जितनी भिन्नता होती है उतनी शरीर के और किसी भी हिस्से में नहीं होती। ये बात तय है कि हर कान अपनी किस्म का अलग ही होता है और किसी भी दूसरे कान की तरह नहीं होता। पिछले साल के एंथ्रोपोलॉजिकल जर्नल में इस विषय पर मेरे दो लेख मिलेंगे। इसीलिए डिब्बे के कानों को मैंने विशेषज्ञ की नजर से परखा था और उनकी भिन्नताओं पर गौर किया था। जरा सोचो, मुझे उस समय कितनी हैरानी हुई होगी जब मैंने ये देखा कि मिस कुशिंग के कान उस महिला के कान से मिलते जुलते थे जो मैंने अभी देखा था। ये बात सिर्फ इत्तेफाक नहीं हो सकती थी। कान के ऊपरी हिस्से की चौड़ी गोलाई, अंदर के कार्टिलेज का वही आकार, सभी मायनों में ये बिल्कुल वैसा ही कान था। इस बात को समझते ही मुझे तुरंत ही ये समझ आ गया कि पीड़ित महिला उसकी कोई सगी संबंधी अवश्य थी, शायद बहुत ही करीबी। मैं उससे उसके परिवार के बारे में बात करने लगा और याद है वो कितनी खुलकर सारी बातें बता रही थी। सबसे पहली बात तो ये थी कि उसकी बहन का नाम सैरा था और अभी हाल ही तक उन दोनों के घर का एक ही पता था। इसलिए ये बात साफ हो गई कि गलती कैसे हुई और वो पैकेट असल में किसके लिए था। फिर हमने इस नाविक के बारे में सुना जिसकी शादी तीसरी बहन से हुई थी और ये भी पता चला कि किसी समय वो मिस सैरा से इतना घुला मिला था कि वो लिवरपूल तक गई कि ब्राउनर दंपत्ति के करीब रह सके, लेकिन बाद में झगड़ा होने से वो अलग हो गए। इस झगड़े से कुछ महीनों तक संपर्क टूट गया। इसलिए अगर ब्राउनर मिस सैरा को कोई पैकेट भेजना चाहता तो निस्संदेह उसके पुराने पते पर ही भेजता। अब ये सारा किस्सा बड़े ही आश्चर्यजनक तौर पर सुलझता जा रहा था। हमें इस नाविक के अस्तित्व के बारे में पता चला कि कैसे वो बिना सोचे समझे काम करता था और कैसे बहुत जल्दी उत्तेजित हो जाता था। तुम्हें याद होगा कि उसने अपनी बेहतरीन नौकरी इसलिए छोड़ी थी कि वो अपनी पत्नी के साथ रह सके और वो कभी-कभी नशा भी करता था। हमें ये मानना होगा कि उसकी पत्नी की हत्या हो गई और कोई आदमी जिसका समुद्र से नाता था उसकी भी उसी समय हत्या हुई। तो इसका मतलब दिमाग में फौरन आता है कि ईर्ष्या ही इस जुर्म की वजह थी और जुर्म के सबूत मिस सैरा कुशिंग को क्यों भेजे गए? शायद इसलिए क्योंकि लिवरपूल में अपने निवास के दौरान उसका उन घटनाओं में हाथ था जिनकी वजह से ये हत्याएं हुई।
तुम गौर करोगे कि नावों की ये श्रृंखला बेलफास्ट, डबलिन और वाटरफोर्ड में काम करती है। इसलिए यदि ये माना जाए कि ब्राउनर ने ये जुर्म किया है और तुरंत अपने स्टीमर the May day में जा चढ़ा हो तो बेलफास्ट वो पहली जगह होती जहाँ वो अपना पैकेट पोस्ट कर सकता था। इस समय यहाँ पर एक दूसरा अनुमान भी लगाया जा सकता है और हालाँकि मुझे लग रहा था कि ऐसा होने की संभावना बहुत कम है, फिर भी अपनी जाँच में आगे बढ़ने से पहले मैं इस अनुमान को नकारना चाहता था। किसी असफल प्रेमी ने मिसेस और मिस्टर ब्राउनर को मार डाला होगा और पुरुष वाला कान मिस्टर ब्राउनर का रहा होगा। लेकिन इस अनुमान पर काफ़ी गंभीर आपत्तियाँ उठाई जा सकती थीं। इसलिए मैंने लिवरपूल फोर्स में अपने मित्र अलगार को टेलीग्राम भेजा कि वो पता करे कि क्या मिसेस ब्राउनर घर पर हैं और क्या उसका पति ब्राउनर the Mayday नामक जहाज़ पर गया है। फिर हम मिस सैरा से मिलने वॉलिंगटन गए। मैं ये जानने के लिए उतावला था कि क्या उसके परिवार के कानों का आकार उसके भी कानों का था। वो कुछ ज़रूरी जानकारी भी दे सकती थी, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो देगी। उसने इसके बारे में पहले दिन ही सुन लिया होगा, क्योंकि पूरे क्रॉयडन में इस बात की गूंज थी और वही समझ सकती थी कि वो पैकेट असल में किसके लिए है। अगर वो कानून की सहायता करना चाहती तो उसने पुलिस को बता दिया होता, लेकिन हमारा फ़र्ज़ था कि हम उससे मिलें, इसलिए हम गए। वहाँ हमें पता चला कि पैकेट की खबर के समय से ही उस पर बीमारी का असर हुआ था और उसे दिमागी बुखार हो गया था। अब तो ये बात बिल्कुल साफ़ थी कि उसे इस बात की पूरी गहराई समझ में आ गई थी। ये भी साफ़ था कि उसका सहयोग पाने के लिए हमें इंतज़ार करना होगा, लेकिन हम उसकी मदद के बिना भी काम कर रहे थे। पुलिस स्टेशन पर हमारे जवाब हमारा इंतज़ार कर रहे थे, जहाँ मैंने अलगार से उन्हें भेजने के लिए कहा था। इससे ज़्यादा सबूत हमें मिल ही नहीं सकते थे। मिसेस ब्राउनर का घर तीन दिनों से ज़्यादा समय से बंद था और पड़ोसियों का ख्याल था कि वो रिश्तेदारों से मिलने दक्षिण की ओर गई है। शिपिंग ऑफ़िस से ये बात पक्की हो चुकी थी कि ब्राउनर the Mayday नाम के जहाज़ पर गया है और मैंने अंदाज लगा लिया है कि कल रात वो टेम्स पर पहुँच जाएगा। जब वो आएगा, वो बेवकूफ़ लेकिन जिद्दी लेस्ट्रेड से मिलेगा और हमें कोई शक नहीं है कि हमारे सारे शक दूर हो जाएँगे। शर्लॉक होम्स अपनी उम्मीदों से निराश नहीं हुआ। दो दिन बाद उसे एक मोटा लिफाफा मिला, जिसमें जासूस लेस्ट्रेड ने एक छोटा सा संदेश लिखा था और साथ में था एक टाइप किया हुआ दस्तावेज़, जिसमें फुल स्केप शीट के कई पन्ने थे। होम्स ने नज़रें उठाकर मेरी ओर देखते हुए कहा, लेस्ट्रेड ने उसे पकड़ लिया है। शायद तुम जानना चाहो कि वो इस बारे में क्या लिखता है। उसने अपने पत्र में लिखा है, my dear Holmes, अपने अनुमानों का परीक्षण करने के लिए हमने जो तरकीब अपनाई थी, उसके अनुसार कल मैं शाम छह बजे एल्बर्ट डॉक पहुँचा और लिवरपूल, डबलिन और लंदन की स्टीम पैकेट कंपनी की the May day नाम की नाव पर सवार हो गया। पूछताछ करने पर मुझे पता चला कि नाव पर जेम्स ब्राउनर नाम का एक नाविक सवार है और यात्रा के दौरान वो इतनी अजीब तरह से पेश आ रहा था कि जहाज़ के कप्तान ने उसे काम करने से रोक दिया। उसकी बर्थ पर जाकर मैंने देखा कि वो एक बक्से पर बैठा था, अपने हाथों से अपने सिर को पकड़े और मानो आगे पीछे झूला झूल रहा था। वो एक बड़े आकार का शक्तिशाली आदमी है, दाढ़ी मूछें कटी हुई और बहुत काला, जैसा हमें नकली लॉन्ड्री वाले किस्से में मदद करने वाला एल्ड्रिज था। जब उसने सुना कि मैं किस काम से आया हूँ तो वो उछलकर खड़ा हो गया। मैंने अपनी सीटी होठों पर लगाई कि समुद्री पुलिस को बुला लूँ, जो पास ही नुक्कड़ पर मौजूद थे। लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसमें कलेजा ही नहीं है और उसने हथकड़ियों के लिए अपने हाथों को आगे फैला दिया। हम उसको कोठरी तक ले आए और उसके बक्से को भी, क्योंकि हमें लगा कि उसमें कोई संदिग्ध वस्तु हो सकती है। लेकिन एक बड़ी धार वाली छुरी के अलावा हमें और कुछ नहीं मिला। ये छुरी वैसी ही थी जैसी सभी नाविकों के पास होती है। लेकिन लगता है कि अब हमें और कोई सबूत नहीं चाहिए, क्योंकि थाने में इंस्पेक्टर के सामने पेश किए जाते ही उसने कहा कि वो बयान देना चाहता है। हमने उस बयान को लिख लिया जैसा उसने बताया था, एक एक शब्द। हमने उसकी तीन प्रतियाँ टाइप करवाई थीं, जिनमें से मैं एक तुम्हें भेज रहा हूँ। ये माजरा बहुत ही साधारण है, जैसा मुझे पहले ही लग रहा था, लेकिन मैं तुम्हारा आभारी हूँ कि जाँच में तुमने मेरी मदद की। शुभकामनाओं सहित तुम्हारा लेस्ट्रेड। हम्म ये जाँच वाकई एकदम साधारण थी, होम्स ने कहा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि जब वो पहले पहले हमारे पास आया था तो उसने ऐसा सोचा था। खैर, चलो देखते हैं कि जिम ब्राउनर को क्या कहना है। ये रहा उसका बयान जो उसने पुलिस स्टेशन में इंस्पेक्टर के सामने दिया था, और अब मैं तुम्हें इसे उसी के शब्दों में पढ़कर सुनाता हूँ, वॉटसन। बयान इस तरह है। मुझे बहुत कुछ कहना है, मुझे अपने दिल से सारा बोझ उतार देना है। चाहे तुम मुझे फांसी दे दो या मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे कोई परवाह नहीं कि तुम मुझे क्या सजा दोगे। मैं बता रहा हूँ कि मैंने जब से ये गुनाह किया है, मैं सो नहीं पाया हूँ और मुझे नहीं लगता कि मैं फिर कभी सो पाऊँगा। कभी मैं उस पुरुष का चेहरा देखता हूँ तो कभी अपनी पत्नी का। ज्यादातर पत्नी का ही चेहरा दिखाई देता है। कभी भी ऐसा नहीं होता कि इन दोनों में से किसी का भी चेहरा मेरी आँखों के सामने ना तैर रहा हो। ये सारी गलती सैरा की ही थी। एक टूटे हुए आदमी का शाप उसे नरक में डाल दे और उसकी नसों का सारा खून सड़ जाए। ऐसा नहीं है कि मैं अपनी सफाई दे रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि मैं जानवर था, इसीलिए दोबारा नशाखोरी करने लगा। लेकिन मेरी पत्नी मुझे माफ कर देती, वो मेरे करीब ही रहती, अगर वो औरत हमारे बीच ना आई होती। सहरा कुशिंग मुझसे प्यार करती थी, यही सारी करतूत की जड़ है। वो मुझसे प्यार करती थी और फिर उसका प्यार जहरीली नफरत बन गया जब उसे पता चला कि मुझे मिट्टी में अपनी पत्नी के पैरों के निशान उसके पूरे शरीर और आत्मा से ज्यादा प्यारे थे।
वे कुल मिलाकर तीन बहनें थीं। सबसे बड़ी बहन एक अच्छी महिला है, दूसरी चुड़ैल का रूप है और तीसरी बहन तो फरिश्ता थी। सैरा तैंतीस साल की थी, मैरी उनतीस की जब हमारी शादी हुई। हमने जब साथ साथ घर बसाया तो हम दोनों बहुत खुश थे और पूरे लिवरपूल में मेरी मैरी से अच्छा कोई नहीं था। फिर हमने हफ़्ते भर के लिए सैरा को अपने पास बुला लिया और वो एक हफ़्ता एक महीने में बदल गया और फिर एक के बाद एक कुछ ना कुछ होता रहा और फिर वो हमारे ही पास हमारे परिवार का हिस्सा बनकर रहने लगी। उस समय मैं ब्लू रिबन में था और हम थोड़ा थोड़ा करके पैसा बचा रहे थे और काफ़ी खुश थे। लेकिन कौन सोच सकता था कि ऐसा हो जाएगा? सपने में भी ऐसा कौन सोच सकता था? मैं अधिकतर साप्ताहिक अवकाश के समय घर पर होता था और कभी कभी अगर नाव कार्गो के लिए रुकी रहती तो मुझे पूरा हफ़्ता घर पर ही मिल जाता था और इस तरह मैं अपनी साली सहरा के साथ काफ़ी समय तक रहा। वो एक लंबी औरत है, काली, फुर्तीली और गुस्सैल। उसका सिर हर समय घमंड से ऊँचा रहता था और उसकी आँखों की चमक ऐसी लगती थी मानो आग की चिंगारी। लेकिन जब मैरी मेरे आसपास होती तो मैं उसके बारे में कभी नहीं सोचता था और मैं इस बात को बार बार कहता हूँ। कभी कभी मुझे लगता था कि वो मेरे साथ अकेले रहना पसंद करती है या मुझे फुसलाकर मेरे साथ सैर पर जाना। मुझे इसमें कोई खास बात नज़र नहीं आती थी। एक शाम जब मैं जहाज़ से लौटा तो मैंने देखा कि मेरी पत्नी मैरी बाहर गई हुई थी, सैरा घर पर ही थी। मैंने उससे पूछा, मैरी कहाँ है सैरा? वो कुछ हिसाब चुकाने के लिए बाहर गई है, उसने कहा। मैं बेचैन हो गया और कमरे में चहलकदमी करने लगा। मुझे घूरते हुए वो बोली, क्या तुम पाँच मिनट के लिए भी मैरी के बिना खुश नहीं रह सकते, जिम? ये सरासर मेरी तौहीन है कि तुम इतना सा वक्त भी मेरे साथ नहीं गुजार सकते। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मैंने कहा और दोस्ती से उसकी ओर हाथ बढ़ाया। उसने उसी पल मेरे हाथ को अपने दोनों हाथों से पकड़ लिया। उसके हाथ ऐसे जल रहे थे मानो उसे बुखार चढ़ा हो। मैंने उसकी आँखों में देखा और जैसे मुझे सब कुछ समझ में आ गया। ना उसे कुछ कहने की ज़रूरत थी और ना मुझे। मैंने माथा सिकोड़कर अपना हाथ खींच लिया। थोड़ी देर वो मेरे पास चुपचाप खड़ी रही। फिर उसने मेरी पीठ थपथपाई। जलती निगाहों से मुझे देखते हुए उसने दो शब्द कहे, भरोसेमंद पति। और फिर मेरा मज़ाक उड़ाती हुई वो कमरे से चली गई। उसी पल से वो मुझसे नफरत करने लगी, बेहद नफरत। मैं इतना बेवकूफ़ था जो इसके बाद भी मैंने उसे अपने साथ रहने दिया और साथ ही मैंने मैरी से भी एक भी शब्द नहीं कहा। मुझे मालूम था कि ये बात सुनकर वो बहुत दुखी हो जाएगी।
हम फिर से पहले की ही तरह रहने लगे, लेकिन कुछ समय बाद मैंने मैरी में भी कुछ बदलाव देखा। पहले वो हमेशा विश्वास करने वाली और मासूम थी, लेकिन अब वो कुछ अजीब हो गई थी और बहुत ही शक्की। वो बार बार ये जानना चाहती थी कि मैं क्या कर रहा था, मेरे पास किसके पत्र आए थे, मेरी जेब में क्या था, और वो ऐसे हज़ारों सवाल करती रहती थी। दिन पर दिन उसका व्यवहार अजीब और चिड़चिड़ा होता जा रहा था। इसी कारण हमारे बीच बिना किसी कारण के झगड़े होने लगे। मैं इस सबसे काफ़ी परेशानी में था। सैरा अब मुझसे कटी कटी रहती थी, लेकिन सैरा और मैरी अब हमेशा साथ रहती थी। अब तो मुझे साफ साफ समझ आता है कि कैसे उस समय सैरा मेरी पत्नी के मन में मेरे खिलाफ जहर भर रही थी, लेकिन उस समय मैं इतना अंधा था कि मुझे कुछ भी दिखाई सुनाई नहीं दे रहा था। मैंने फिर से पीना शुरू कर दिया, लेकिन मुझे लगता है कि अगर मैरी पहले जैसी रहती तो शायद मैं ऐसा नहीं करता। उसके पास अब मुझसे नाराज होने की एक वजह और भी थी। हमारे बीच की खाई गहरी होती गई और फिर एक दिन अचानक ये एलेक फेयरबर्न वहां टपक पड़ा और बात हजार गुना और बिगड़ गई। पहले वो सैरा से मिलने मेरे घर आया था, लेकिन जल्दी ही वो हम सबसे मिलने लगा, क्योंकि उसका अंदाज बड़ा ही दिलकश था। वो जहां भी जाता वे लोग उसके दोस्त बन जाते। वो बड़ा ही चंट और चालाक था। उसने बहुत सी दुनिया देख रखी थी और बताने के लिए उसके पास कई मजेदार किस्से होते थे। उसके साथ रहने में सैरा और मैरी को मजा आता था। मैं इस बात के लिए मैरी को मना नहीं कर सकता था। एक महीने तक वो मेरे घर पर आता जाता रहा और मेरे मन में एक बार भी नहीं आया कि उसकी मीठी बातों से मुझे इतना नुकसान भी हो सकता है। और आखिर में कुछ ऐसा हुआ कि उस दिन से मेरे दिन का चैन और रातों की नींद बिल्कुल खत्म हो गए। उस दिन मैं अचानक पार्लर में पहुंचा और जैसे ही मैं दरवाजे के अंदर आया, मैंने अपनी पत्नी के चेहरे पर स्वागत की झलक देखी। लेकिन जब उसने ये देखा कि मैं आया हूं तो उसकी वो खुशी काफूर हो गई और उसने निराशा से मुंह मोड़ लिया। मेरे लिए इतना काफी था। वो एलेक फेयरबर्न के अलावा और कोई नहीं हो सकता था जिसके लिए वो मेरे कदमों से धोखा खाती। अगर उस पल वो मुझे मिल जाता तो मैं उसे मार डालता, क्योंकि जब मुझे गुस्सा आता है तो मैं आपा खो बैठता हूं। मैरी ने मेरी आंखों में वो पैशाचिक चमक देख ली। वो दौड़ कर आई और उसने मेरी बाह पर अपना हाथ रख दिया। नहीं जिम, नहीं। मैंने उससे पूछा, सैरा कहाँ है? किचन में है, उसने जवाब दिया। किचन में जाकर मैंने गुस्से से सैरा को देखते हुए कहा, सैरा, ये आदमी अब कभी भी मेरे दरवाजे पर नहीं आ सकता। क्यों भला? उसने कमर पर हाथ रखते हुए मुझसे पूछा। क्योंकि मैं कह रहा हूं।
ओहो, अगर मेरे दोस्त इस घर के लिए ठीक नहीं है तो फिर मैं भी इस घर के लिए ठीक नहीं हूँ, उसने बड़े ही गुस्से से कहा। तुम्हें जो करना है करो, लेकिन अगर वो आदमी यहाँ पर फिर से दिखाई दिया तो मैं उपहार के तौर पर उसका एक कान काटकर तुम्हें भेज दूँगा। मेरी ये बात सुनकर वो शायद थोड़ा डर गई, क्योंकि उसने पलटकर एक शब्द भी नहीं कहा और उसी शाम वो मेरा घर छोड़कर चली गई। मैं नहीं जानता कि ये उसी औरत की काली करतूत थी या वो मेरी पत्नी को बदसलूकी सिखाकर मुझे उसके खिलाफ करना चाहती थी। उसने मेरे घर से दो सड़कों की दूरी पर घर ले लिया और नाविकों को किराए पर रखने लगी। फेयरबर्न वहीं रहता था और मैरी अपनी बहन के पास चाय पीने के लिए अक्सर जाती रहती थी। वो कितनी बार जाती थी ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन एक दिन मैंने उसका पीछा किया और जब मैं ज़बरदस्ती दरवाजे के अंदर घुसा तो मैंने देखा कि फेयरबर्न बगीचे की दीवार कूदकर भाग गया। मैंने अपनी बीवी के सामने कसम खाई कि अगर मैंने उसे उस आदमी के साथ फिर से देख लिया तो मैं उसे मार डालूँगा। वो रोती, सिसकती और कांपती रही और मैं उसे ज़बरदस्ती अपने घर ले आया। हमारे बीच अब प्यार का कोई निशान बाकी नहीं रह गया था। मैं समझ गया था कि वो अब मुझसे नफरत करने लगी थी और मुझसे बहुत ज़्यादा डरती भी थी। सैरा ने समझ लिया कि वो लिवरपूल में नहीं रह सकेगी, इसलिए वो वापस अपनी बहन के साथ रहने क्रॉयडन लौट गई और घर पर सब कुछ वैसे ही चलता रहा। फिर ये आखिरी पिछला हफ़्ता आया और उसी के साथ आया सारा दुख और बर्बादी। ये सब इस तरह हुआ। हम लोग सात दिनों की यात्रा पर द मे डे में गए थे, लेकिन नाव में खराबी आने की वजह से बारह घंटे का समय मिल गया। मैंने नाव छोड़ दी और मैं घर आ गया, ये सोचते हुए कि मेरी पत्नी को कितना ताज्जुब होगा और ये उम्मीद करते हुए कि शायद मुझे देखकर वो खुश हो जाए। जब मैं अपने घर की ओर जाने वाली सड़क पर मुड़ा तो एक कैब मेरे पास से गुजरी। उसमें फेयरबर्न के साथ बैठी मैरी हंस बोल रही थी और उसे जरा भी अंदाज़ा नहीं था कि मैं सड़क पर खड़ा उसे देख रहा हूँ। ये सब देखकर मैं अपने आपे में नहीं रहा। कुछ समय से मैं कुछ ज़्यादा ही पी रहा था और अचानक मेरा दिमाग घूम गया। इस समय भी मेरे दिमाग में जैसे हथौड़े बज रहे हैं, लेकिन उस सुबह तो मुझे ऐसा लग रहा था कि नियाग्रा का पूरा झरना ही मेरे कानों में बज रहा था। मैं उनकी कैब के पीछे दौड़ा। मेरे हाथ में एक मोटी लकड़ी थी और मेरे सिर पर खून सवार था, लेकिन दौड़ते हुए मेरे अंदर चालाकी की भावना भी आ गई और मैं उनका पीछा इस तरह करने लगा कि वे मुझे देख ना पाएँ। जल्दी ही वे रेलवे स्टेशन पहुँचे। बुकिंग ऑफ़िस के पास काफ़ी भीड़ थी, इसलिए मैं उनकी नज़रों में आए बिना उनके पीछे लग गया। उन्होंने न्यू ब्राइटन के टिकट लिए, मैंने भी लिया, लेकिन मैं उनसे तीन डिब्बे छोड़कर बैठ गया। वहाँ पहुंचकर वे परेड पर सैर करने लगे और मैं उनसे करीब तीस मीटर की दूरी पर मंडराता रहा। आखिर में मैंने उनको एक नाव किराए पर लेते देखा। वे नाव में पानी की सैर करने लगे, क्योंकि वो बहुत ही गर्म दिन था और उन्हें लगा होगा कि पानी से उन्हें ठंडक महसूस होगी।
मुझे तो जैसे मुंह मांगी मुराद मिल गई। उस समय थोड़ा थोड़ा अंधेरा छाने लगा था और तीस मीटर से ज़्यादा दूरी पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने अपने लिए एक नाव किराए पर ली और उनके पीछे लग गया। कुछ देर बाद जब मैं उनके नज़दीक पहुँचा तो वे तट से करीब एक किलोमीटर दूर रहे होंगे। धुंधलके ने पर्दे की तरह हमें ढका हुआ था और हम तीनों उसके बीच में थे। मैं उनके वो चेहरे कभी नहीं भुला सकता जब उन्होंने ये देखा कि उनके साथ चल रही नाव में कौन सवार था। वो चिल्लाने लगी। उसने पागलों की तरह गालियाँ बकना शुरू कर दिया और एक पतवार से मुझ पर वार किया, क्योंकि उसने मेरी आँखों में मौत देख ली थी। मैंने अपने डंडे से फेयरबर्न के सिर पर वार किया और उसका सिर एक ही पल में अंडे की तरह फूट गया। अपने पागलपन के बावजूद शायद मैं उसे बख्श देता, लेकिन मैरी ने अपनी बाहें उसके चारों ओर लपेट दी और उसका नाम ले लेकर रोने लगी। इस बार मैंने मैरी के ऊपर वार किया और वो भी उसी के पास ढेर हो गई। फिर तो मैं उस जंगली जानवर की तरह हो गया जिसके मुँह खून लग गया हो। अगर सैरा वहाँ होती तो वो भी उनके साथ ही जाती। मैंने अपना छुरा निकाला और बड़ी ही बेदर्दी से दोनों का एक एक कान काट लिया। मुझे एक वहशी खुशी मिली जब मैंने ये सोचा कि सहरा की दखल अंदाजी की वजह से जो कुछ हुआ, उसका सबूत पाकर सहरा को कैसा लगेगा। फिर मैंने लाशों को नाव से बांधा, उस पर एक तख्ता रखा और तब तक उस पर खड़ा रहा जब तक वे डूब नहीं गए। मैं अच्छी तरह जानता था कि नाव का मालिक यही समझेगा कि वे दोनों रास्ता भटक कर समुद्र में बह गए होंगे। मैंने खुद को साफ़ किया, तट पर लौटा और अपनी नाव पर चला गया, बिना किसी को शक हुए कि क्या कुछ हो चुका था। उस रात मैंने सैरा कुशिंग के लिए पैकेट तैयार किया और अगले दिन बेलफास्ट से उसे पोस्ट कर दिया। अब पूरी असलियत आप सबके सामने है, चाहे मुझे फांसी पर लटका दो या जो करना चाहो कर लो, लेकिन अब मुझे कोई सजा नहीं दे सकता, क्योंकि मुझे पहले ही काफ़ी सजा मिल चुकी है। मैं अपनी आँखें बंद नहीं कर सकता, क्योंकि आँखें बंद करते ही मुझे वो दोनों चेहरे घूरते नज़र आते हैं। ठीक उसी तरह जैसे उस वक्त हक्के बक्के होकर वे मुझे घूर रहे थे जब मैं अपनी नाव लेकर वहाँ पहुँचा था। मैंने उनको जल्दी ही मार दिया था, लेकिन वो मुझे धीरे धीरे मार रहे हैं। अगर मुझे एक रात भी और ऐसे बितानी पड़ी तो मैं या तो पागल हो जाऊँगा या सुबह से पहले ही मर जाऊँगा। जिम का ये बयान पूरा हो जाने के बाद होम्स ने एक ठंडी सांस ली और उस कागज़ को मोड़कर अपनी जेब में रख लिया। अब और कहने सुनने के लिए कुछ बाकी नहीं बचा था। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में शेयर करना ना भूलें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।